रामचरित मानस के खिलाफ आरजेडी के नेता और बिहार के शिक्षा मंत्री चंदरशेकर और उत्तरपदेश में समाजवादी पार्टी के महमंत्री स्वामी प्रसाद मौर्या मोर्चा खोले हुए थी बार-बार मांगी जा रही थी कि रामचरित मानस में बहुत सारी चीजें अईसी हैं जिनको स्विकार नहीं किया जा सकता उनको बदला जाये उनको हटाया जाये पूर्य देश में एक वातावरण बनाया गया कि तमाम हिंदू धर्मग्रंथों में अपमांजनक चीजें हैं समाज के एक वर्ग के लिए यह विवाद अपनी गती से भी चल रहा था कि अचानक से राष्टी स्वयम सेवक संगह के सबसे बड़े चेहरे यानि सरसंग चालक मोहन राव भागबत ने कल कह दिया कि हिंदू धार्मिक ग्रंथ जो हैं कि पहले ग्रंथ लेखन की परंपरा नहीं थी ग्रंथ वाचिक तोर पर ही सुरक्षित रहे फिर उसके बाद में जब लेखन आया तो भागबत जी के मुताबिक कई स्वार्थी लोग भी उस दौर में आ गए और उन लोगों ने स्वाम आपत्ति जनक चीजें लगा दी जोड़ दी तो भागवत जी ने मांग की है कि अधार्मिक हिंदू धार्मिक ग्रंथों की और परंपराओं की समिक्षा होनी चाहिए अब बात और बड़ी हो गई अभी तक स्वामी प्रसाद मौर्या और चंद्रशेखर कह रहे थे तो बात उतनी बड़ी नहीं थी अब जब भागवत जी ने कह दिया कि हिंदू धार्मिक ग्रंथों की समिक्षा होनी चाहिए तो कोहराम भी उतना ही बड़ा मचना तय था जितना बड़ा कंट उतना बड़ा विवाद भागवत जी का कंट बड़ा है तो विवाद भी बड़ा शुरू हो गया कैसे तै होगा कि किस ग्रंथ की समिक्षा की जानी चाहिए एक विवाद के विंदू जो है वो यह कौन करेगा समिक्षा एक के लिए आपती जनक है दू कि लेखन परंपरा से लेखन के अविश्कार से पहले के और धार्मिक ग्रंथ जो होंगे धर्मों के क्या उनमें भी समिक्षा का अभियान चलाए जाएगा या वो यथावत मानने होंगे केबल हिंदु धार्मिक ग्रंथों में समिक्षा का अभियान चलेगा यह बड़ा सवाल है अब देश में इस पर विवाद भी होगा और मन्थन भी होगा कि आखिर भागवत के कहने का कि आखिर में खागिया जारा शाम कुपाची यह रही में साथ